हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, ये लटकन जो आप देख रहे हो, अगर आप इसका वीडियो देखना चाहते हो तो इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगी। इसका वीडियो मैंने दूसरे चैनल पे डाला है, तो वहाँ जाकर आप ज़रूर देखिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के वीडियो में हम जैसे सूट में से कोई फोम निकलती है, ये देखिए काफ़ी पतली सी होती है, थिन सी होती है। तो ये दो पीस हैं, दो जो कि सूट में से निकले हैं। इनका यूज़ करके हम बहुत ही प्यारे से दो क्यूट से बैग बनाने वाले हैं। तो ये देखिए बीच में फोम शीट रखी है, ऊपर और नीचे मैंने सेम fabric रखा है। अब चारों साइड से सिलाइयाँ लगाते हुए मैं पूरा पीस क्विल्टिंग कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने ना एक थ्रेड ऑर्गेनाइज़र बनाया था, इसमें से निकाली मैंने रील और बहुत ही सेफ़ रहती है इसमें मेरा जो भी मैं थ्रेड रखती हूँ। तो इस तरह के आप बना के रख सकते हैं, काफ़ी यूज़फुल रहता है। तो ये देखिए क्विल्टिंग मैंने कर ली है और मैंने हैंडल भी रेडी कर लिए हैं। तो हैंडल जो है मैंने हैंडल की लंबाई दस इंच रखी है और चौड़ाई एक इंच है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेंटर निकालेंगे और दोनों साइड पे ढाई ढाई इंच पे मैंने निशान लगा लिया। तो ये देखिए इस तरह से रखते हुए दोनों साइड पे मैं हैंडल अटैच कर लेती हूँ। तो देखिए हैंडल मैंने अटैच कर लिए हैं। अब यहाँ पे मैं फ्लैप लगाऊंगी, तो इसके लिए मैंने ना रबड़ शीट ली है। इसकी लंबाई चार इंच है और चौड़ाई जो है दो इंच है। अब ऊपर से हम इसको गुलाई देंगे। ये हम फ्लैप लगाएंगे इसमें। इसमें हम कोई ज़िप वगैरह या वेलक्रो नहीं लगाएंगे। तो इसमें मैं आपको एक प्रेस बटन लगाना बताऊंगी, अभी लगाना नहीं बताऊंगी, आपको दिखाऊंगी कौन सी मैंने एक प्रेस बटन लगाने के लिए जो एक मशीन होती है वो मैंने ली है, परचेज़ की है ऑनलाइन। तो वो दिखाती हूँ आपको। अगर आप सीखना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, उसका मैं पूरा वीडियो बना दूँगी, पूरा रिव्यू दूँगी आपको कि किस तरह से उसमें जो है प्रेस बटन लगते हैं, वो भी मैं आपको पूरा बता दूँगी। तो ये देखिए सिलाई लगा ली है, एक्स्ट्रा fabric को कट कर लेंगे। तो अगर आप भी सिलाई का काम करते हो, डीआईवाई बैग वगैरह या कोई भी चीज़ें बनाते हो, तो वो जो है आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी। तो ये देखिए फ्लैप हमने बना लिया है। अब इसको सीधा कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से गुलाई को निकाल के कैंची से ये देखिए अच्छे से, और ऊपर से अब हम इस पर टॉप स्टिच लगा देंगे। ये देखिए फ्लैप हमारा बन के रेडी हो गया है। तो वेस्ट कपड़ों से ही मैं आज दोनों चीज़ें बनाने वाली हूँ। ये मेरे पास छोटे-छोटे कपड़े बचे हुए थे, उन्हीं का यूज़ करके ही आ, हम जो दो डीआईवाई आपको आज मैं बताने वाली हूँ, तो पुराने कपड़ों का ही यूज़ मैं करने वाली, बचे हुए कपड़ों का यूज़ करने वाली हूँ। तो देखिए इसका भी मैंने सेंटर निकाल लिया है, ये देखिए। अब इस तरह से हम फ्लैप को रखेंगे और बिल्कुल सेंटर में हमने इसको स्टिच कर देना है।
सिलाई को पक्का करते हुए ये देखिए, फ्लैप हमारा लग चुका है। अब दो पट्टियाँ देखो दोनों साइड पे, एक एक इंच चौड़ी पट्टी लेकर, सॉरी डेढ़ डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी लेकर दोनों साइड पे ये देखिए इस तरह से मैं इस पर स्टिच कर दूँगी। तो यहाँ पे ये देखिए, ये जब भी आप सिलाई लगाते हो ये वाला टॉप स्टिच ज़रूर लगाया करिए ताकि आपके काम की फिनिशिंग अच्छी आए। अब ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए मैं सिलाई लगा दूँगी। सेम इसी तरीके से दूसरी साइड पे भी पट्टी लगाते हुए फिनिश कर लूँगी। ये देखिए बहुत ही प्यारा फिनिशिंग के साथ सेम इसी तरीके से इस साइड से भी करके फिर दिखाती हूँ। अब मेरे पास एक लेस पड़ी है, तो ये देखिए यहाँ पे जो सिलाई आई है ना, सिलाई को हाइड करने के लिए हमने यहाँ पे लेस अटैच कर ली। तो देखिए लेस मैंने अटैच कर ली है। अब इसको बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाने वाले हैं। दोनों साइड से सिलाइयाँ लगा के और कपड़े की पट्टी लगाते हुए दोनों साइड से फिनिश कर लेती हूँ। तो देखिए कपड़े की पट्टी लगाकर मैंने फिनिश कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना फिनिशिंग के साथ हमारा ये बैग जो है बन के रेडी हुआ है। तो इसमें हम कोई बेस वगैरह नहीं बनाने वाले, कोई बॉक्स नहीं बनाएंगे, जैसे बेस बनाते हैं ना हम, तो इसको ऐसे ही रखेंगे। तो देखो कितना क्यूट सा और कितना प्यारा सा ये बैग जो है हमारा बन के रेडी हो गया, और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। तो यहाँ पे मैं लगाऊंगी प्रेस बटन। तो ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया है, ये देखिए। तो इसके साथ ये बटन जो है लगते हैं। तो अगर आप सीखना चाहते हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, तो मैं पूरा आपको इसका वीडियो बना दूँगी। ये देखिए ये बहुत ही ईजी रहता है, लगाने में भी बहुत आसान है और देखने में भी बहुत ही सुंदर लगता है। तो इसको आप ये देखिए बहुत ही प्यारा हमारा ये बैग बन के रेडी हो गया। अब जो दूसरा फोम वाला शीट था, फोम वाला पीस था, उसका यूज़ करूँगी। और ये दुपट्टे से मैंने एक लेस उतारी है, नया दुपट्टा था, पुराना नहीं था, तो उसमें ऐसी लेस लगी थी जो कि मुझे अच्छी नहीं लगती थी, तो मैंने इसको उतार दिया। अब इस लेस का मैं यूज़ करने वाली हूँ। इस पर चारों साइड पहले मैंने सिलाई लगा ली, नीचे और ऊपर मैंने सेम fabric रखा है। तो देखिए जो ये गोटा है मेरे पास, इसको मैं इसी तरह से इतना इतना गैप छोड़ते हुए पूरा फिल कर लेती हूँ। तो देखो देखने में कितना सुंदर लग रहा है ना। अब लग नहीं रहा कि हमने इस पर ले, लेस लगाई है, ऐसे लग रहा है कि ऐसा ही डिज़ाइनर ही fabric होगा। तो 10 इंच इसकी चौड़ाई है और 13 इंच जो है लंबाई है। अब सेम कलर की हम इस पर ज़िप अटैच करेंगे। सीधी सिलाई लगाते हुए ज़िप को अटैच कर लूँगी।
अब ऊपर से टॉप स्टिच लगा दूँगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, आप कमेंट नहीं करते, ना ही वीडियो को लाइक करते हो। बहुत मेहनत से मैं आपके लिए वीडियोस बनाती हूँ, बहुत ही मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। तो रनर मैंने निकाल लिया है। अब दूसरी साइड पे भी स्टॉप ऊपर से भी टॉप स्टिच लगा लेती हूँ। तो ये पाउच बनाने में बहुत ही आसान है। तो छोटे-छोटे कपड़ा, कपड़े अगर हमारे पास पड़े हैं ना, तो उनके साथ हम काफ़ी सारी चीज़ें जो है बना सकते हैं। थोड़ा सा आइडिया हमें चाहिए होता है। तो कोई लेस वगैरह या कोई भी डिज़ाइनर कपड़ा आपके पास पड़ा हो, उसके साथ आप डिज़ाइनिंग भी कर सकते हो। अब इसको उल्टा कर लेंगे। तो ये ना सूट में से फोम निकली थी, तो मैंने रखी थी संभाल के, तो उसी का मैंने यूज़ किया, कोई हमें मार्केट से नहीं लानी पड़ी। तो दोनों साइड से सिलाई लगाकर कपड़े की और कपड़े के साथ मैं इसकी फिनिशिंग कर लेती हूँ। सेम fabric मेरे पास नहीं था, तो ये देखिए दोनों साइड से फिनिशिंग मैंने कर ली है। अब इसको सीधा कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरा एक दूसरा चैनल है SK फैशन डिज़ाइनर, उसको भी प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा, क्योंकि उस चैनल पे मैं जो है सूट के वीडियोज़ ही ज़्यादातर डालती हूँ। तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे उस चैनल को ज़रूर जाइएगा चैनल पे और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए बन गया हमारा ये बहुत ही प्यारा सा क्यूट सा। और आज मैं वीडियो डालने में बहुत लेट हो गई क्योंकि हमारे घर में काम चला हुआ है, कंस्ट्रक्शन का काम चला है, तो इसीलिए वीडियो काफ़ी आज मैं लेट हो गई वीडियो को अपलोड करने में। तो ये देखिए बन के हमारा बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये क्यूट सा पाउच बन के रेडी हो गया। तो आपको कैसा लगा आपने कमेंट करके ज़रूर बताना है। तो दो चीज़ें देखो हमने बनाई हैं बचे हुए कपड़ों से, और ये फोम जो थी ये हमारे सूट में से निकली थी। तो दो चीज़ें हमने बनाई हैं, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय बाय।